नमस्कार, स्वागत है आपका Live Khabar में। मैं हूं आपके साथ पूजा झा। खबरों की शुरुआत करते हैं यूपी की कुछ बड़ी खबरों के साथ। फर्रुखाबाद के जहानगंज में बैंक के बाहर सैकड़ों छात्रों ने हंगामा करते हुए सड़क को जाम कर दिया, जिसे मौके पर पहुंचे उप निरीक्षक सुरेंद्र सिंह ने खत्म कराया। छात्रों ने बताया कि वो बैंक में खाता खुलवाने के लिए आए थे, लेकिन बैंक कर्मी खाता खोलने से आनाकानी कर रहे हैं। साथ ही बताया कि 30 अगस्त खाता खोलने की आखिरी तारीख है, अगर जल्द से जल्द खाता नहीं खोला गया तो उनका वजीफा नहीं आएगा, इसलिए सभी छात्र बैंक कर्मियों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं बैंक मैनेजर ज्योति प्रताप सिंह ने बताया कि बैंक कर्मी ट्रेनिंग पर गए हैं, लेकिन छात्रों के खातों के लिए जल्द से अल, जल्द अलग से काउंटर खोलकर खाते खोले जाएंगे। वहीं यूपी में लगातार आवारा जानवरों की बढ़ोतरी से लोग आए दिन मौत के शिकार हो रहे हैं। ताजा मामला पीलीभीत के विलसंडा सीएचसी का है, जहां एक गाड़ी सड़क पर बैठे आवारा सांड से टकरा गई, जिसमें दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई और 11 लोग घायल हो गए। शोर मचाने पर मौके पर पहुंचे स्थानीय लोगों ने गाड़ी में फंसे लोगों को बाहर निकाला और आनन फानन में पुलिस को सूचना दी। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने दो शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। वहीं घायल ने बताया कि वो सभी हरियाणा से मजदूरी कर घर लौट रहे थे, तभी ये हादसा हुआ। वहीं फर्रुखाबाद में बीजेपी के युवा मोर्चा के नेताओं ने पंजाब की कांग्रेस सरकार के मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू का पुतला फूंककर विरोध प्रदर्शन किया और नवजोत सिंह सिद्धू को देशद्रोही करार देते हुए सिद्धू को कांग्रेस पार्टी से अविलंब निष्कासित करने की मांग की। युवा मोर्चा के नेताओं ने कहा कि एक ओर जहां पूरा देश भारत रत्न पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी के निधन का राष्ट्रीय शोक मना रहा था, वहीं दूसरी ओर मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू पाकिस्तान जाकर भारतीय सेना पर हमला करने वाले पाक प्रमुख सेना से गले मिल रहे थे।
और भारत से किसी भी पार्टी ने वहां पर पाकिस्तान में नई सरकार के गठन में हिस्सा नहीं लिया है, लेकिन कांग्रेस पार्टी के नेता और पंजाब सरकार के मंत्री सरदार सिद्धू ने वहां पर जाने की हिम्मत जुटाई है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी पूरा देश इसकी आलोचना करता है।
वहीं कानपुर के स्वरूप नगर इलाके में एक युवक ने अपार्टमेंट की सातवीं मंजिल से संदिग्ध परिस्थितियों में छलांग लगाकर आत्महत्या कर ली, जिससे इलाके में हड़कंप मच गया। वहीं अपार्टमेंट में लोगों ने पुलिस को घटना की सूचना दी। वहीं सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने युवक को मानसिक रूप से विक्षिप्त बताया है। फिलहाल पुलिस ने शव का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और मामले की जांच में जुट गई है।
कानपुर में एक बार फिर पुलिस की छवि धूमिल होती दिख रही है। दरअसल हैलेट अस्पताल में दो पक्ष मामूली बात को लेकर आपस में भिड़ गए और देखते ही देखते विवाद इतना बढ़ गया कि दोनों पक्षों में जमकर हाथापाई हुई और पुलिस वाले हाथ पर हाथ रखकर तमाशबीन बनकर तमाशा देखते रहे, जिसका लोगों ने वीडियो भी बना लिया। बताया जा रहा है कि काकादेव से दो पक्ष मेडिकल के लिए गए थे, तभी दोनों पक्षों में विवाद हो गया। खबरों में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम बड़ी खबरों से जुड़ने के लिए देखते रहिए Live Khabar.